मेरे चैनल पर एक बार फिर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो में मैंने स्टोर के प्रकार, स्टोर की आवश्यकता और स्टोर से संबंधित जानकारियों को समझाने का प्रयास किया है। वर्तमान समय में Surplus Store एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो हर depot incharge PW, C N W, works, bridge, TRD जिनके यहाँ नया मटेरियल स्पेसिफिकेशन और ड्राइंग बदली होने के कारण Surplus हो जाता है, उसको किस तरीके से निपटारा करना है ये मैंने समझाया है। मेरा वीडियो फील्ड स्टाफ के साथ-साथ परीक्षा के लिए भी बहुत उपयोगी है, इसको अंत तक देखें। मैं एक नया वीडियो Railway Store, स्टोर की आवश्यकता, स्टोर के प्रकार और स्टोर से संबंधित जानकारियों का लेकर आया हूँ। वीडियो की इस स्लाइड में स्टोर की आवश्यकता, स्टोर के प्रकार के बारे में बताया है तथा Surplus Store जो आज एक बहुत बड़ा मुद्दा है सभी इंचार्ज पीवे, कार्य, पुल, C N W, TRD के लिए, क्योंकि ड्राइंग नंबर और स्पेसिफिकेशन बदली होने के कारण नया मटेरियल Surplus होने पर कैसे निपटारा करना है ये डिटेल में समझाने का प्रयास किया है। ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। Railway Store, स्टोर की आवश्यकता और प्रकार एवं जानकारियां। नंबर वन है Railway Store की आवश्यकता। भारतीय रेल के पहियों को चलाने एवं गतिमान रखने के लिए रेलवे के विभिन्न विभाग रात दिन कार्य करते हैं, जिसमें से एक स्टोर आब्लिक भंडार विभाग महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विभिन्न विभागों को काम के लिए विभिन्न भंडारों और सामानों की आवश्यकता पड़ती है। यदि प्रत्येक विभाग को अपनी उपयोगी वस्तुओं की खरीद की जिम्मेदारी सौंप दी जाए तो वे अपने कार्य को शायद ही कुशलतापूर्वक कर पाएंगे। अतः एक ऐसे विभाग की अत्यंत आवश्यकता होती है जो एक चक्र में निर्धारित कार्यक्रमानुसार वस्तुओं की उपलब्धता उचित दर पर उचित समय में पूर्ण गुणवत्ता का ध्यान रखते हुए निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित कर सके।
भारतीय रेलवे के भंडार आब्लिक स्टोर विभाग को आवश्यकता पड़ने पर अपने मांगकर्ताओं को हजारों वस्तुएँ उपलब्ध कराकर विभिन्न विभागों को सेवा देने की आवश्यकता होती है। मतलब ये हुआ, स्टोर विभाग का मेन दायित्व जो है वो विभिन्न विभागों को उचित दर, उचित समय और पूर्ण गुणवत्ता के साथ वस्तुओं को खरीदकर सप्लाई देता है ताकि रेलवे का कार्य सुचारू रूप से चल सके। नंबर टू, स्टोर के प्रकार। भारतीय रेलवे में विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ जो उपयोग में आती हैं उन्हें स्टॉक एवं नॉन स्टॉक दो प्रकार के मदों आब्लिक आइटम के रूप में जानते हैं। नंबर वन है स्टॉक मदें, स्टॉक आइटम। ऐसी मदें आइटम जिनकी बराबर या अक्सर आवश्यकता पड़ती है और जिन्हें भंडार विभाग में स्टॉक में रखा जाता है तो इस प्रकार के आइटम को स्टॉक आइटम कहते हैं। रोमन का टू है नॉन स्टॉक मदें, नॉन स्टॉक आइटम। ऐसी मदें आब्लिक आइटम जिनकी जब कभी आवश्यकता पड़ती है और जिन्हें स्टोर आब्लिक भंडार विभाग में स्टॉक करके नहीं रखा जाता है और जब इन्हें जरूरत पड़ने पर ही खरीदा जाता है, नॉन स्टॉक आइटम कहलाते हैं। मतलब क्या हुआ, जिनकी हमको जरूरत नहीं है और जब आवश्यकता पड़ेगी स्टॉक नहीं करते हैं और उन्हें आवश्यकता पड़ने पर खरीदते हैं, तो ऐसे मदों को हम नॉन स्टॉक आइटम कहते हैं। रोमन का नंबर थ्री Surplus Store. ऐसे आइटम या वस्तुएँ जिनको रेल उपयोगकर्ताओं को रेल कार के लिए दो वर्ष की अवधि तक निर्गम आब्लिक इशू नहीं किया गया हो तो ये Surplus Store कहलाते हैं। इसमें इमरजेंसी स्टोर शामिल नहीं होते हैं। Surplus Store दो प्रकार के होते हैं। ए है चल Surplus, मूवेबल Surplus. इस प्रकार के स्टोर में वे वस्तुएँ आती हैं जो पिछले 24 माह के दौरान किसी भी मांगकर्ता को जारी आब्लिक इशू नहीं की गई हैं, लेकिन निकट भविष्य में 24 माह के भीतर उनका उपयोग अपेक्षित है, चल Surplus कहलाती हैं। बी है अचल Surplus, डेड Surplus. इस प्रकार के स्टोर में वे वस्तुएँ आती हैं जो पिछले 24 माह के दौरान किसी भी मांगकर्ता को जारी आब्लिक इशू नहीं की गई हैं और उन वस्तुओं के बारे में ये समझा गया है कि उनका किसी भी रेलवे पर अगले दो वर्ष के भीतर उपयोग करने की संभावना भी नहीं है। इस प्रकार के स्टोर को अचल आब्लिक डेड Surplus Store कहते हैं। किसी भी वस्तु को तब तक अचल Surplus Store के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जाएगा जब तक उसे सर्वे समिति द्वारा विधिवत निरीक्षण करके ऐसी वस्तु घोषित ना किया गया हो।
भंडार के अचल आब्लिक डेट Surplus होने के कारण, मतलब क्या कारण है जिसके कारण जो है कोई भी स्टोर हमारा डेट Surplus के अंतर्गत हो जाता है। ए है डिजाइन और स्टैंडर्ड में परिवर्तन, किसी भी आइटम की या वस्तु की डिजाइन और उसके स्पेसिफिकेशन में परिवर्तन होने के कारण। बी है रोलिंग स्टॉक प्लांट और मशीनरी के रिप्लेसमेंट के कारण अतिरिक्त पुर्जों का Surplus होना। सी है पुराने मानक या गतिविधियों के स्थान पर नई लागू करना। डी है ऐसे प्लांट को रद्द कर देना जिसके लिए पुर्जों का अतिरिक्त स्टॉक मौजूद है। ई है पीवे ट्रैक के पार्टों की डिजाइन परिवर्तन और गेज कन्वर्शन के कारण भी होता है। अचल भंडार का निपटारा, डेट Surplus Store का हम निपटारा कैसे करेंगे यदि स्टोर में हमारे पास है। ए है उपभोक्ता विभागों को ऐसे भंडार को अन्य कार्यों में उपयोग करने हेतु इशू करना। बी है अन्य रेलवे या सरकारी विभागों को सीधे बिक्री करना। सी है सर्वे कमेटी की सिफारिशों की मंजूरी के बाद नीलामी द्वारा बिक्री करना। अब है सर्वे कमेटी का गठन। सर्वे कमेटी का गठन महाप्रबंधक जीएम द्वारा किया जाता है। इसमें तीन सदस्य होते हैं, भंडार विभाग के अलावा उपभोक्ता विभाग या शाखाओं के प्रधान या वरिष्ठ अधिकारी होते हैं। महाप्रबंधक द्वारा नामित एक सचिव होता है जो भंडार विभाग के अतिरिक्त किसी विभाग का अधिकारी होता है। भंडार विभाग का अधिकारी संयोजक की भूमिका निभाता है। सर्वे कमेटी इंजीनियरिंग विभाग के हिसाब से यदि हमने बताते हैं तो ये है DMM plus DN plus DME, ये तीनों को मिला के एक सर्वे कमेटी का गठन किया गया है। मीटिंग, अब सर्वे कमेटी की मीटिंग के बारे में हम बता रहे हैं। कमेटी की मीटिंग भंडार नियंत्रक सीओएस या डिपो अधिकारी जो सर्वे की जाने वाली वस्तुएँ एकत्रित करके उनकी सूची तैयार करेगा और मीटिंग की आवृत्ति कम से कम छह माह में एक बार होगी। मतलब जो मीटिंग होगी सर्वे कमेटी की वो कम से कम छह माह में एक बार होनी ही चाहिए। सर्वे कमेटी अचल भंडार डेट Surplus Store का निरीक्षण के बाद निम्न बातें तय करेगी। ए है डिपो में रखा कौन सा अचल Surplus भंडार है या रद्दी स्क्रैप माना जाए।
बी है किस भंडार को वर्गीकृत करके पुराने सेकेंड हैंड श्रेणी में रखा जाए। सी है ऐसे स्टॉक को किस दर और मूल्यों पर लेखा वहियों आब्लिक रजिस्टरों में रखा जाए। नंबर डी है ऐसे भंडार का निपटारा कैसे किया जाए, अर्थात बिक्री द्वारा या विशिष्ट विभागों के विशिष्ट उपयोग के लिए जारी करके आदि। सर्वे शीट सर्वे शीट अलग अलग ग्रुप के अनुसार प्राप्त संख्या S two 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 seven पर फोर कॉपीज में तैयार की जाती है, जिसमें वस्तु के पूर्ण विवरण जैसे नंबर वन मद संख्या, number two PL number number three भंडार विवरण, नंबर फोर मात्रा संख्या आब्लिक वजन, number five book value, number six कुल स्क्रैप मूल्य, नंबर सेवन कुल हानि वहन की गई, नंबर एट है संबंधित विभाग का नाम, नंबर नौ है सर्वे का कारण, नंबर दस है सर्वे कमेटी की सिफारिशें, नंबर ग्यारह महाप्रबंधक के आदेश के लिए भंडार नियंत्रक सीओएस द्वारा दिए गए रिमार्क। तो ये ग्यारह आइटम जो है सर्वे शीट जो हमारी सर्वे कमेटी तैयार करेगी उसमें ये दर्शाए जाते हैं। महाप्रबंधक की मंजूरी, सर्वे कमेटी की रिपोर्ट depot अधिकारी द्वारा भंडार नियंत्रक को प्रस्तुत की जाएगी। भंडार नियंत्रक अपनी शक्तियों के अंतर्गत आने वाली मदों के संबंध में स्वयं कार्रवाई करेंगे और अन्य मदों के संबंध में महाप्रबंधक के आदेश लेंगे। स्टोर के प्रकार में रोमन फोर है विशेष भंडार, स्पेशल स्टोर। कार्यों और अन्य प्रयोजनों के लिए अर्थात संचालन और सामान मेंटेनेंस और रिपेयर के अलावा अन्य कार्यों के लिए व्यवस्थित और स्टॉक की गई स्टोर वस्तुओं को विशेष भंडार कहा जाता है। इन्हें सामान स्टोर से अलग रखा जाता है और उस काम के लिए इशू किया जाता है जिस काम के लिए इसको मांगा गया है। नंबर फाइव स्टोर के प्रकार का है कस्टडी भंडार, कस्टडी स्टोर। ये वो भंडार होते हैं जो विशेष कार्यों के लिए खरीदे गए हैं और ऐसे कार्यों के लिए चार्ज किए गए हैं, लेकिन भंडार की कस्टडी में रखकर छोड़ दिए गए हैं, कस्टडी भंडार कहलाते हैं। इस भंडार में मुख्य रूप से कैपिटल और रेवेन्यू कार्यक्रम के तहत स्वीकृत रोलिंग स्टॉक के निर्माण के लिए मैकेनिकल विभाग से प्राप्त वस्तुएँ शामिल हैं। वस्तुएँ सीधे स्टोर में प्राप्त किए जाते हैं और भुगतान किया जाता है और लागत को तुरंत संबंधित कार्ड से डेबिट कर दिया जाता है। आवश्यकता पड़ने वाले सामान को वर्कशॉप में पड़े रहने के बजाय भंडार डिपो में उन्हें सुरक्षित कस्टडी में रखना चाहिए और उसका अकाउंटल सही रखना चाहिए।
वीडियो चालू है और अगली स्लाइड में हम आपको कुछ स्टोर और उसके संबंधित विशेष जानकारियों को बताएँगे। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यह आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। मैं आपके लिए एक नया वीडियो रेल स्टोर स्टोर की आवश्यकता, स्टोर के प्रकार का लिखकर आया हूँ। वीडियो की इस स्लाइड में स्टोर के प्रकार में return store, imprest store, consignee code और P L number को बहुत विस्तार से समझाने का प्रयास किया है, जो आपको अच्छा लगेगा। Railway Store स्टोर की आवश्यकता और प्रकार एवं जानकारियाँ। नंबर सिक्स है लौटाया गया स्टोर, रिटर्न स्टोर। ऐसे सभी भंडार जो पहले रेलवे की सेवा के लिए जारी किया गया था, लेकिन जिसकी अब किसी कार्य के लिए आवश्यकता नहीं रह गई है और उसके लिए कोई विशेष अनुदेश नहीं है, नामित भंडार डिपो को लौटाया जाएगा, उसे रिटर्न स्टोर कहा जाता है। यदि किसी रेलवे पर एक से अधिक भंडार डिपो हैं तो भंडार नियंत्रक सीओएस ऐसे सभी डिपो या डिपोओं को नामित कर सकते हैं जिनको वर्ग विशेष का भंडार लौटाया जाना है और इसकी सूचना रेलवे के विभिन्न विभागों को दी जाएगी। डिपो को नामित करते समय इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि डिपो रिटर्न स्टोर के पहुँचने और उसके अंतिम रूप से निपटारे की दृष्टि से उपयुक्त है। नंबर का रिटर्न भंडार के स्रोत। रिटर्न भंडार आब्लिक स्टोर में निम्न शामिल हैं। रोमन वन है Surplus Store जो ऐसे नए मटेरियल का शेष हो जिसका किसी कार्य में उपयोग नहीं किया गया हो। रोमन टू है निर्माण कार्य से निकला हुआ material, release material. Roman three है टूल्स और प्लांट जिनकी अब आवश्यकता नहीं रही है। नंबर फोर है रद्दी मटेरियल, स्क्रैप मटेरियल। नंबर खा है एडवाइस नोट। सभी प्रकार के रिटर्न स्टोर को भंडार डिपो में भेजने के लिए प्रपत्र संख्या एस वन फाइव थ्री नाइन में एडवाइस नोट तैयार किया जाता है। कारखानों में इसे फाइव कॉपीज, पाँच कॉपियों में और कारखानों के अलावा इसे सिक्स कॉपीज, छः कॉपियों में तैयार किया जाता है। प्रत्येक ग्रुप के लिए नई पुरानी स्क्रैप मटेरियल के लिए अलग-अलग एडवाइस नोट तैयार किया जाता है। आम बोलचाल की भाषा में इसे डीएसए नोट के नाम से भी जाना जाता है। इसमें भंडार का विवरण, मात्रा, लेखाशेष आदि ब्यौरा दर्शाया जाता है और ये भंडार रिटर्न करने वाले अधीनस्थ एवं उनके निकट अधिकारी द्वारा सील और हस्ताक्षर से किया जाता है।
रोमन का सेवन स्टोर का अगला प्रकार, अग्रदाह भंडार, इम्प्रेस स्टोर, रनिंग शेडों, गाड़ी परीक्षण स्टेशनों आदि पर किसी विशेष कार के लिए नहीं, बल्कि रोलिंग स्टॉक की मेंटेनेंस, रिपेयर और परिचालन के संबंध में नित्य की जाने वाली जरूरतों को पूरा करने के प्रयोजन के लिए स्थायी अग्रिम के रूप में रखे जाने वाले मटेरियल को, चाहे वे स्टॉक आइटम हो या नॉन स्टॉक आइटम हो, और साथ ही जूट, तेल, ग्रीस जैसे भी कंज्यूमेबल भंडार भी अग्रदाह या इम्प्रेस स्टोर कहलाते हैं। वर्तमान में इंजीनियरिंग विभाग में भी रोजाना के मेंटेनेंस कार्य के लिए भी कुल आइटम की पॉपुलेशन के प्रतिशत के हिसाब से इम्प्रेस आइटम का इंडेंट करते हैं। नंबर थ्री, मूल सूची संख्या, प्राइस लिस्ट नंबर। चूंकि रेलवे में आइटमों की संख्या बहुत अधिक है और उनकी पहचान होना आवश्यक है, इसलिए प्रत्येक आइटम को आठ अंकों का एक कोड दिया गया है, जिससे उस आइटम विशेष की पहचान बनी रहेगी। इस आठ अंक के कोड को ही मूल सूची संख्या आब्लिक प्राइस लिस्ट नंबर कहते हैं। P.L.number की संख्या की सत्यता को मालूम करने के लिए मॉडुलस पद्धति को काम में लिया जाता है। इन आठ अंकों को रखने का तरीका, पहले दो अंक ग्रुप, उसके बाद के दो अंक सब ग्रुप, उसके बाद के तीन अंक आइटम की संख्या और अंतिम अंक चेक डिजिट कहलाता है। P.L.number की चेक डिजिट को छोड़कर दाएं से दो की संख्या और ऊपर बढ़ते हुए अंकों से गुणा करते हैं और उसके बाद कुल योग को 11 से भाग किया जाता है, जो शेषफल के रूप में चेक डिजिट प्राप्त होने पर P.L.number को सही माना जाता है। उदाहरण के लिए एग्जाम्पल देखिए, रेल का P.L.number W C R C R के हिसाब से हम बता रहे हैं nine eight zero one one two eight five. अब इसको हमने रखा है P.L.number के हिसाब से रख रहे हैं, ग्रुप में नाइन एट हो गया, सब ग्रुप में जीरो वन हो गया, आइटम में का नंबर जो है वन टू एट हो गया और चेक डिजिट में पांच नंबर है। अब हम इसको एक नंबर छोड़कर बढ़ते क्रम में एट के नीचे टू, टू के नीचे थ्री, वन के नीचे फोर, फिर वन के नीचे फाइव, जीरो के नीचे सिक्स, एट के नीचे सेवन और नाइन के नीचे एट को हम रखते हैं बढ़ते क्रम के हिसाब से। अब इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन एट सेवेंटी टू हो जाता है, एट सेवन फिफ्टी सिक्स है, जीरो इंटू सिक्स जीरो है, वन इंटू फाइव फाइव है, वन इंटू फोर फोर है, टू इंटू थ्री सिक्स है और एट इंटू टू सिक्सटीन है। टोटल योग आता है वन फाइव नाइन। डिवाइड करेंगे इलेवन से तो इसमें जो है आपका 154 आएगा और शेष हमारा जो है वो 5 बचेगा। इसका मतलब रेल का P L number 5 जो है लास्ट डिजिट के हिसाब से सही है। अब इसी प्रकार से हम दूसरा एग्जाम्पल स्क्रैप फिश प्लेट का दिखा रहे हैं। इसका P L number जो है वो है nine eight zero three zero five zero four. तो इसको हमने टेबल के हिसाब से रख दिया है। ग्रुप में नाइन एट हो गया, सब ग्रुप में जीरो थ्री हो गया और आइटम फिश प्लेट का जो है जीरो फाइव जीरो है और चेक डिजिट इसकी जो है फोर है। अब इसमें हम एक नंबर से छोड़कर two three four five six seven eight को रखा है। तो मल्टीप्लिकेशन हम देखिए seventy two plus fifty six zero plus fifteen zero plus fifteen plus zero, one fifty eight divided by eleven, तो शेष हमारा फोर बचता है। इसका मतलब फिश प्लेट स्क्रैप का जो P L number है वो सही है। नंबर फोर, एकीकृत मूल सूची संख्या, यूनिफाइड प्राइस लिस्ट नंबर। समान नामावली पीएल संख्या के अंतर्गत पहले चार अंक जो ग्रुप और सब ग्रुप को प्रदर्शित करते हैं, सभी जोनल रेलवे और उत्पादक इकाइयों पर समान रूप से अपनाई जाएगी। सभी रेलवे पर भंडार सूची को एक समान पहचान देने के लिए उस सूची को एक विशेष नंबर दिया गया है जो संपूर्ण भारतीय रेलवे पर एवं उत्पादक यूनिट पर एक समान रहेगा। इस प्रकार एक समान नामावली सूची तैयार हो जाने से रेलों पर फालतू और बेकार के नए भंडार स्टैंडर्डाइज नहीं होंगे, बल्कि आवश्यक आइटम या वस्तुओं का भंडार ही किया जाएगा। तो जो P L number है उसके स्थान पर अब हम यूनिफाइड प्राइस लिस्ट नंबर को बना रहे हैं, जो पूरे भारतीय रेलवे में और जितनी भी हमारी प्रोडक्शन यूनिट या उत्पादक इकाइयाँ हैं उनमें वो मटेरियल सेम रहेगा और उसका जो P L number होगा वो एक, एक सा रहेगा सभी रेलवे में। तो इससे काफी फायदे होंगे कि जो हमारी फालतू और बेकार चीजें होती हैं वो हट जाएँगी और सभी को एक सा ही नंबर मिलेगा। एकीकृत मूल सूची संख्या के संभावित लाभ। रोमन वन है, संपूर्ण भारतीय रेलवे में प्रत्येक आइटम की एक ही पहचान होगी। रोमन टू है, समान मूल सूची संख्या होने से भंडार की किस्मों को कम वैरायटी रिडक्शन किया जा सकेगा। रोमन थ्री है, केंद्रीकृत खरीद आसान हो जाएगी और समय की बचत होगी। रोमन फोर है, सरप्लस एवं ओवर स्टॉक आइटम का निपटारा करने में भी आसानी होगी।
Number five, Preshi code, consignee code. Consignee code में फाइव अंक होते हैं, जिसमें से बाएं से पहला अंक डिवीजन, दूसरा अंक विभाग, तीसरा और चौथा उपभोक्ता आब्लिक कंसाइनी की क्रम संख्या और अंतिम अंक चेक डिजिट को दर्शाता है। चेक डिजिट मॉड्यूल पद्धति से ज्ञात किया जाता है। नंबर सिक्स है allocation code. Consignee allocation code seven अंकों का होता है, जिसके बाएं से पहले दो अंक डिमांड की ग्रांट, उसके बाद के चार अंक हेड ऑफ अकाउंट और अंतिम अंक कार्य के प्रकार अथवा उद्देश्य को दर्शाते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी है। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक संख्या में शेयर करें, अच्छा लगे तो कमेंट्स करें। यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक अच्छे वीडियो का इंतजार करें। धन्यवाद।